नमस्कार दोस्तों, RajeshAyurvedicTips चैनल पर आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज मैं जिस औषधि वृक्ष के बारे में जानकारी देने जा रहा हूँ, ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण औषधि है और ये वीडियो आप आखिरी तक देखिए। मैं एक एक करके इसके फ़ायदे और इसके कौन-कौन से गुणधर्म हैं और ये किस तरह से हमारे जीवन से जुड़ा हुआ है, सारी जानकारी इस वीडियो में मैं दे रहा हूँ। दोस्तों मित्रों, ये जो वृक्ष है, इसके जो ये फूल हैं, इन फूलों को टेसू कहा जाता है और इन फूलों से होली के रंग बनाए जाते थे प्राचीन समय में। आज भी ग्रामीण क्षेत्रों के लोग इन फूलों से रंग बनाते हैं। तो मित्रों, इस वर्ष में एक बार ऐसा मौका आता है जब इस वृक्ष में सिर्फ फूल ही फूल दिखाई देते हैं। एकदम लाल नारंगी रंग के फूलों से ये वृक्ष एकदम लद जाता है, फूल ही फूल होते हैं। इसीलिए दूर से देखने पर ऐसा लगता है कि कोई वृक्ष में आग लगी हुई है, इसीलिए इसको जो है ना जंगल की आग कहा जाता है इस पेड़ को। दोस्तों मित्रों, इस वृक्ष को अंग्रेजी भाषा में sacred tree कहा जाता है और इसका बोटेनिकल नेम जो है buteamonospetma है और इसके अलग-अलग कौन से नाम है मैं बताता हूँ आपको। दोस्तों मित्रों, इस वृक्ष के संस्कृत भाषा के जो नाम हैं वो इस प्रकार से हैं। इसको वक्र पुष्प कहा जाता है, इसको रक्त पुष्प भी कहते हैं और ये इसको जो है ना किंसुक भी कहा जाता है। ये संस्कृत भाषा में नाम है। इसके अलावा इसके कुछ स्थानीय नाम हैं, जैसे छूल का पेड़, ढाक है, टेसू है, केसू है। इस तरह से इसके स्थानीय भाषा में नाम है। दोस्तों मित्रों, इस वृक्ष के फूल, टहनियाँ और पत्ते इतने पवित्र हैं और ऐसा कहा जाता है कि इसके पत्तों में भगवान और देवताओं को भी प्रसाद दिया जाता था इसके पत्तों में। और इसके पत्ते जो हैं वो सोने के समान कीमती हैं और इसके पत्तों में भोजन करने से स्वर्ण के समान औषधि गुण प्राप्त होते हैं। इस प्रकार से आप समझ जाएंगे कि ये कितना चमत्कारी है और कितना उपयोगी है और कितना फ़ायदेमंद ये वृक्ष है। दोस्तों, ये जो वृक्ष है, इसके जो पत्ते हैं वो जब हिंदू रीति रिवाज से विवाह होते हैं तो घरों में मंडप बनाए जाते हैं, उस मंडप में भी इसके पत्ते शुभता के लिए बांधे जाते हैं। इसके अलावा इसकी लकड़ियों और पत्तों का जो प्रयोग है वो यज्ञ की समिधा के रूप में किया जाता था प्राचीन समय में, इसलिए इसका वृक्ष का एक नाम याज्ञिक भी है। और ये जो है यज्ञ के संपन्न कराने में इस पौधे की भी विशेष भूमिका रहती थी। और ये जो वृक्ष होता है, इसका जो पत्ते होते हैं उससे दोने बनाए जाते हैं, जिनमें आमतौर पर शहरों में लोग चाट वगैरह खाते हैं, वो दोने बनाए जाते हैं। और इसके पत्तों से पत्तल भी बनाए जाते हैं और उन पत-, पत्तों से बने हुए पत्तलों में औषधि गुण होते थे। उनमें जो भोजन परोसा जाता था उसको जो भी स्वस्थ व्यक्ति खाता था तो उसको उन पत्तों के भी औषधि गुण मिलते थे। इस प्रकार से दोस्तों मित्रों, इस पौधे का धार्मिक महत्व के साथ साथ आयुर्वेदिक महत्व भी बहुत ही अधिक है। इसके प्रयोग कौन-कौन से हैं वो मैं आपको बता रहा हूं और वो प्रयोग आप देखिए, बहुत ही उपयोगी प्रयोग हैं। जीवन में उनका आप प्रयोग करेंगे तो निश्चित रूप से हमेशा स्वस्थ रहेंगे। आइए एक एक करके आपको बताते हैं।
दोस्तों मित्रों, ये जो वृक्ष है इसको सामान्य बोलचाल की भाषा में पलाश कहा जाता है और पलाश का ये वृक्ष जो है ठंडी तासीर का होता है, इसीलिए ये वृक्ष जो है चर्म रोगों में भी बहुत ही फ़ायदा करता है। और पलाश के जो फूल होते हैं वो प्यास को शांत करते हैं, कफ पित्त शामक होते हैं इसके फूल और यौन उत्तेजना को बढ़ाने वाले कामोद्दीपक भी होते हैं। और पलाश का जो तना होता है वो काम शक्ति को बढ़ाने वाला होता है। इसलिए दोस्तों मित्रों, ये जो वृक्ष होता है ये कामदेव का ही रूप माना जाता है, इसलिए इस वृक्ष के प्रयोग से काम शक्ति बहुत बढ़ती है। और इसके अलावा इसकी जड़ जो है वो कृमिनाशक होती है, जिसकी वजह से पेट में उत्पन्न कीड़ों को वो निकाल देती है। और इसके जड़ का प्रयोग आँखों में करने से आँखों की तमाम तरह की समस्याएँ दूर होने लगती हैं। इस प्रकार से दोस्तों मित्रों, ये बहुत ही अत्यधिक औषधि गुणों से भरपूर वृक्ष है और इसका आपको किस प्रकार से प्रयोग करना है, आइए मैं आपको बताता हूँ। दोस्तों मित्रों, पलाश का जो वृक्ष होता है वो विषनाशक गुण होते हैं। सभी तरह का विष का प्रभाव ये खत्म करता है। यदि बिच्छू का दंश के प्रभाव को खत्म करने के लिए पलाश के जो बीज होते हैं उनको आग का जो पौधा होता है उसका दूध ले लीजिए, उस दूध में इसके बीज को पीसकर दंश वाले स्थान पर लगाने से दंश का जो दुष्प्रभाव होता है, जो उससे दर्द पीड़ा होती है, जो जलन होती है, वो शांत हो जाती है। दूसरा प्रयोग इसका इस प्रकार से है कि पलाश का एक पुष्प लेना है और उसको पीस देना है और फिर एक गिलास गाय का दूध लेना है। दोनों को मिलाकर गर्भवती महिला को पिलाने से उससे उत्पन्न संतान जो होती है वो हष्ट पुष्ट होती है, तंदुरुस्त होती है, सुंदर होती है, तेजस्वी होती है, वीरवान होती है, शक्तिशाली पैदा होती है। इस प्रकार से ये प्रयोग बहुत ही अच्छा है। तीसरा इसका प्रयोग है, एक उम्र ढलने के बाद प्रत्येक व्यक्ति को आंखों की समस्याएं होने लगती हैं, आंखों से धुंधला दिखाई देने लगता है, आंखों की रोशनी मंद पड़ने लगती है। ऐसे जो हमारे दोस्त मित्र हैं, जो भाई हैं, वो इसका प्रयोग कर सकते हैं। इसका जो फूल होता है उसका रस निकालना है। फूल तो बारह महीने मिलते नहीं हैं, इसलिए फूल तो बसंत ऋतु के मौसम में ही होते हैं। इसके रस को निकालकर शुद्ध शहद में मिलाकर आँखों में लगाने से आँखों की सभी प्रकार की समस्याएं ठीक होने लगती हैं। ये समस्याएं जैसे रतौंधी है, मोतियाबिंद है, या आंखों से कम दिखाई देता है, आंखों से धुंधला दिखाई देता है, या आंखों में लालिमा है, ऐसी तमाम समस्याओं में आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। यदि फूल नहीं मिल रहे हैं तो इसकी जो जड़ होती है उस जड़ में एक चीरा लगाने से एक इसका रस निकलता है। उस रस को एक शीशी में भर कर रख लीजिए और उसको भी सुबह शाम एक से दो बूंद आँखों में डालने से तमाम तरह की ये सारी समस्याएं समाप्त होती हैं। और इसका प्रयोग इस प्रकार से है कि इसके जो फूल होते हैं वो बसंत ऋतु में उत्पन्न होते हैं और यदि आप इन फूलों को उस समय एकत्रित कर लें और उनको सुखवा कर इनका पाउडर बना लें और एक तिहाई इसमें मिश्री मिला लें और फिर उसको सुबह शाम गाय के दूध के साथ नियमित सेवन करने से यौन दुर्बलता जो है दूर हो जाती है, शारीरिक शक्ति जो कमज़ोर है वो ख़त्म हो जाती है, खोई हुई शारीरिक शक्ति को पुनः प्राप्त कर सकते हैं। इसके सेवन से वीर दोष ठीक होते हैं। वीर के में जो कमियाँ हैं वो ठीक हो जाती हैं और वीर पुष्ट होता है और शरीर जो है ना ऊर्जावान, शक्तिशाली, बलशाली बनता है। इसलिए ये जो हमारे दोस्त मित्र हैं ऐसे हैं जिनको इस तरह की समस्याएँ हैं वो इसका प्रयोग कर सकते हैं और उनको निश्चित रूप से इससे फ़ायदा मिलेगा। दोस्तों मित्रों, पलाश का जो तना होता है वो काम शक्ति को बढ़ाने वाला होता है। इसके तने का काढ़ा बनाकर छाल ले लीजिए 10 से 15 ग्राम, उसका काढ़ा बनाकर नियमित सेवन करने से काम शक्ति बढ़ती है और शरीर की जो दोष हैं, जो सप्त धातु हैं वो पुष्ट होती हैं। इस प्रकार से आप इसके तने की छाल का भी प्रयोग कर सकते हैं। दोस्तों मित्रों, पलाश के पत्तों का काढ़ा बनाकर सुबह शाम नियमित पीने से अफारा, एसिडिटी, गैस, पेट दर्द से राहत मिलती है। ये प्रयोग उदर शूल से भी आराम देता है। एक चम्मच पलाश के बीजों का चूर्ण दिन में दो बार खाने से पेट के कीड़े मरकर बाहर आ जाते हैं। इस प्रकार से ये हमारे पेट के लिए बहुत ही उपयोगी है। दोस्तों मित्रों, पलाश की जो जड़ होती है और जो तने की छाल होती है, जो पत्ते होते हैं, जो फूल होते हैं और जो फल होते हैं, उन पांचों को लेकर उनकी राख बना लीजिए जलाकर और उस राख को देसी घी के साथ सेवन करने से बवासीर के मस्से जो होते हैं वो झड़ जाते हैं और वो पूरी तरह से बवासीर ठीक हो जाता है और सभी प्रकार के जो रक्त स्राव होता है उसमें भी ये रोकथाम करता है। यदि चर्म रोगों के लिए ये इसके बीज जो है नींबू के रस में मिलाकर लगाने से चर्म रोग, दांत खाज, खुजली ठीक हो जाती हैं। यदि किसी कारण से दस्त हो रहे हों तो पलाश के तने की छाल का काढ़ा बनाकर पिलाने से दस्त की में रोकथाम होती है। पलाश के जो फूल होते हैं वो लीवर के लिए बहुत ही हितकारी होते हैं। पलाश के फूलों का चूर्ण सुबह शाम प्रयोग करने से लीवर जो है ना तंदुरुस्त रहता है और लीवर ठीक प्रकार से काम करता है और लीवर में जो पाचक रस होते हैं वो उचित मात्रा में बनते हैं। इस प्रकार से ये लीवर को डिटॉक्स करने में पलाश के फूलों का आप प्रयोग कर सकते हैं। दोस्तों मित्रों, पलाश के जो बीज होते हैं वो ब्लड शुगर को कंट्रोल करने में मदद करते हैं, इसलिए डायबिटीज़ रोगी इनके बीजों का प्रयोग कर सकते हैं। पलाश के बीज जो होते हैं वो एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होते हैं और इनमें anti inflammation, anti microbial, anti fungal गुण होते हैं, जो सभी प्रकार के चर्म रोग, फोड़ा, सूजन, दर्द, हाइड्रोसील की सूजन, इसी ऐसी तमाम समस्याओं में आप प्रयोग इसका कर सकते हैं। पलाश के बीज गुर्दे में उत्पन्न हुई पथरी के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होते हैं। पलाश के बीजों के प्रयोग से गुर्दे मजबूत होते हैं और जो गुर्दा होता है उसमें जो दर्द है, अगर किसी प्रकार का जो पेशाब करते समय दर्द होता है या पथरी का दर्द है तो उनको आप ठीक करने के लिए इसके आप इसके बीजों का प्रयोग कर सकते हैं। इसके अतिरिक्त ये प्रयोग पेशाब की जलन, पेशाब रुक रुक कर आता है, पेशाब में बदबू है, ऐसी तमाम समस्याओं को दूर करने में ये मदद करता है। इसके अलावा पलाश का तना जो की जो छाल होती है उसको पीसकर घावों पर लगाने से घाव बहुत जल्दी भर जाते हैं। कुष्ठ रोग में भी इसके तने की छाल का आप प्रयोग कर सकते हैं। इस प्रकार से दोस्तों मित्रों, मैं ये समझता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आएगा और पसंद आए तो हमारे इस सब्सक्राइब कर लीजिए, अपने दोस्तों मित्रों को भी इस चैनल के बारे में बताइए और सभी प्रकार के औषधि पौधों की जानकारी मैं आप तक लगातार पहुंचाता रहूँगा। और इसी के साथ मैं ये वीडियो समाप्त करता हूँ। Thank you, जय हिंद, धन्यवाद।